Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम लोग टेस्ट नंबर सेवन देखेंगे। ओके, यहाँ पर नंबरिंग थोड़ी सी चेंज है तो क्वेश्चन के नंबर्स को ध्यान मत रखना। ओके, ट्वेंटी क्वेश्चंस ही होंगे हमेशा की तरह। ये टेस्ट नंबर सेवन है आपका। सो स्टार्ट करते हैं। बाकी के छः टेस्ट की जो Playlist है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Playlist का लिंक है, वहाँ से आप लोग सारे टेस्ट लगा सकते हो, सारे ही इंपॉर्टेंट टेस्ट हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद एक सौ सत्तानवे के तहत धन विधेयक से भिन्न विधेयक को विधान परिषद कुल कितने माह तक रोक सकती है? योर ऑप्शंस आर एक माह तक, ऑप्शन नंबर बी दो माह तक, तीन माह तक या फिर चार माह तक। ठीक है, तो देखिए जो विधान परिषद के पास ये राइट होता है वो चार माह तक रोकने का राइट होता है। Okay, option number D is correct. संविधान के अनुच्छेद एक सौ सत्तानवे के तहत धन विधेयक को भिन्न विधेयकों धन विधेयक को धन विधेयक से भिन्न विधेयकों को विधान परिषद में प्रथम बार में तीन माह तक तथा विधानसभा द्वारा पुनः पारित किए जाने पर एक माह तक, मीन्स टू से टोटल फोर मंथ तक वह इसे रोक सकती है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, अनुच्छेद 243 डी संबंधित है, यानी कि आपके चार ऑप्शन दिए, इनमें से किससे रिलेटेड है? आर्टिकल 243 का डी। योर ऑप्शंस आर पंचायत की अवधि से, पंचायत की वित्तीय व्यवस्था से, पंचायतों में आरक्षण की व्यवस्था से या फिर पंचायत के चुनावों से। ठीक है, तो जो आर्टिकल 243 डी है वो पंचायतों में आरक्षण की व्यवस्था से संबंधित है। Option number C is correct. ठीक है, पंचायतों में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए सीटों के आरक्षण की व्यवस्था का प्रावधान है किसमें? आर्टिकल 243 के डी में। ओके, नेक्स्ट है, ये सुमेलित करने के लिए दिया गया है जिसमें कूट भी दिया गया है साथ में, हमें पता लगाना है कि करेक्ट आंसर कौन सा है। ठीक है, क्वेश्चन है, इधर आर्टिकल्स दिए गए हैं, उनमें क्या क्या प्रोविज़न है वो इधर दिए गए हैं। ठीक है, तो देखिए हम स्टार्टिंग करेंगे फर्स्ट के साथ। आर्टिकल 116 में क्या है, लेखानुदान से संबंधित प्रावधान है। आर्टिकल 112 में वेरी इजी बजट का प्रावधान है। आर्टिकल 263 में वेरी इंपॉर्टेंट अंतर्राज्यीय परिषदों के बारे में व्यवस्था की गई है। और आर्टिकल 105 में ये एक पार्लियामेंट्री राइट होता है, ठीक है, जिसमें ये संसदीय विशेषाधिकार होता है आर्टिकल 105 के तहत। तो ये हमारा आंसर बैठता है करेक्ट। देखते हैं कि इनमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन हमारे उत्तर के अकॉर्डिंग है। ओके, सो फर्स्ट का सेकंड हमने लगाया है, एक सेकेंड, यस सी होना चाहिए। बी का पहला है, हम्म, सी का चौथा हमारा है। ओके, तो C should be correct, correct answer is C. Okay, ठीक है, ऑप्शंस मैंने सारे आपको बताई दिए थे, वही करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, केंद्रीय सूचना आयुक्त की नियुक्ति एक समिति की सिफारिश पर की जाती है, निम्नलिखित में से कौन उस समिति का सदस्य नहीं होता है? ठीक है, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, लोकसभा में विपक्ष का नेता, या फिर इनमें से कोई भी नहीं उस समिति में होना चाहिए या फिर होता है। ओके, तो ये आपको बताना है। तो देखिए, प्रेसिडेंट उस कमेटी में नहीं होते हैं, option number B is correct. Okay, केंद्रीय सूचना आयोग में एक मुख्य आयुक्त एवं अन्य सूचना आयुक्त होते हैं जिनकी संख्या 10 से अधिक नहीं होनी चाहिए। इन सभी की नियुक्ति प्रेसिडेंट द्वारा एक समिति की सिफारिश पर की जाती है जिसमें प्रधानमंत्री, लोकसभा नेता विपक्ष तथा प्रधानमंत्री द्वारा मनोनीत एक कैबिनेट मंत्री होता है। रिमेंबर अगेन, यहाँ पर बोला है कि नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा एक समिति की सिफारिश पर की जाती है, यानी कि नियुक्ति तो प्रेसिडेंट ही करेंगे, बट एक कमेटी पहले बनाई जाएगी, वो कमेटी जो रिकमेंड करेगी उसके अकॉर्डिंग वो अपना डिसीजन लेंगे। कौन? प्रेसिडेंट। बट वो प्रेसिडेंट उस कमेटी में शामिल नहीं होते हैं। ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव या फिर ट्वेंटी फाइव इसके अकॉर्डिंग बोलूँ तो दो स्टेटमेंट यहाँ पर दिए गए हैं। फर्स्ट है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति इस्तीफा व पदच्युत राष्ट्रपति के अंतर्गत होता है, उसका पद राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत होता है। ये दो स्टेटमेंट दिए गए हैं और किसके बारे में है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के संबंधित। ठीक है, ऑप्शंस हैं केवल एक सही है, केवल दो सही है, दोनों सही है, या फिर ना तो एक सही है और ना ही दूसरा सही है। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या है इसमें? ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट है। ओके, तो इसका आंसर तो ए होगा, बट ए क्यों होगा ये जान लेना ज़रूरी है। देखिए इसका एक्सप्लेनेशन ही पढ़ लेते हैं, लेकिन यहाँ मैं इतना बता देती हूँ कि ये ऑप्शन स्टेटमेंट नंबर बी जो है वो इसलिए गलत है क्योंकि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत वह अपना कार्यकाल नहीं संभालता है, बल्कि उसका जो कार्यकाल होता है उसकी ड्यूरेशन होती है छः वर्ष या फिर सिक्सटी फाइव ईयर्स मतलब कि अगर उम्र जो है उसकी जो भी इनमें से पहले कंप्लीट हो जाएगा तब तक उसका कार्यकाल रहता है, ठीक है। अच्छा, संविधान में कहाँ पर इसका प्रावधान है? आर्टिकल 148 के तहत, ठीक है। भारत का एक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होगा। एक्सप्लेनेशन पढ़ लेते हैं। महालेखा परीक्षक की नियुक्ति व शपथ राष्ट्रपति द्वारा होती है। वह अपना इस्तीफा भी प्रेसिडेंट को ही सौंपता है। राष्ट्रपति उन्हें उसी आधार पर हटा सकता है जिस आधार पर उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है। यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। लेकिन महालेखा परीक्षक राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण नहीं करता है, ठीक है, बल्कि उसका डिसाइडेड होता है सिक्स इयर्स या फिर sixty five years old. Okay, so next है, यहाँ फोर स्टेटमेंट आपको ये दिए गए हैं, दिल्ली, पुडुचेरी, लक्षद्वीप एंड जम्मू कश्मीर। करना हमें क्या है, उत्तर उपरोक्त केंद्र शासित प्रदेशों में किसका अपना खुद का उच्च न्यायालय है, ये बात हमें यहाँ पर बतानी है, ठीक है। तो देखिए, खुद का उच्च न्यायालय एक तो दिल्ली का है, जम्मू एंड कश्मीर का है, लक्षद्वीप एंड पुदुचेरी का नहीं है। It means option number D is correct. Okay, yes, D correct है। बट डी क्यों करेक्ट है? केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली और जम्मू कश्मीर का अपना उच्च न्यायालय है। वर्तमान में सात उच्च न्यायालयों का क्षेत्राधिकार एक से अधिक राज्य संघ राज्यों या फिर संघ क्षेत्रों पर है। इस समय देश में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? पच्चीस। इस चीज़ को याद रखना। नेक्स्ट है भोपाल, गांधीनगर, रांची और बिलासपुर। इनमें क्या करना है, कर्क रेखा के बिल्कुल नज़दीक कौन स्थित है ये बताना है। केवल एक, एक और दो, एक, दो और तीन या फिर चारों ही नज़दीक है। बताइए इनमें से कौन कर्क रेखा के नज़दीक अवस्थित है। तो देखिए, कर्क रेखा के नज़दीक इनमें से भोपाल है, गांधीनगर है एंड रांची है। अगर आपने ध्यान से मैप को देखा है तो बिलासपुर नहीं है। ओके, जान लेते हैं इसका आंसर सी है आंसर तो, बट एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। भोपाल, गांधीनगर व रांची कर्क रेखा के बिल्कुल समीप स्थित है, जबकि बिलासपुर इससे बिल्कुल दूर है। नेक्स्ट है, हिमालय की सबसे पश्चिमी तथा पूर्वी चोटी क्रमशः है। वेरी इजी, ये तो सभी को पता होना चाहिए, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आंसर देना है आपको। वो उसने पूछा है सबसे पश्चिमी पहले पूछी है और उसके बाद पूर्वी पूछी है, ठीक है, तो कंफ्यूज होके अपना याद किया हुआ यहाँ पर ना टेप दें। ओके, तो देखिए सबसे पश्चिमी पूछी है नंगा पर्वत एंड नामचा बरवा, दोनों ही है ना, ओके, तो बी आंसर जो है वो करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का, ठीक है। <clears throat> हिमालय की सबसे पश्चिमी चोटी नंगा पर्वत जो कि जम्मू कश्मीर में है तथा सबसे पूर्वी चोटी जो कि नामचा बरवा है वह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। इस चीज़ को याद रखना। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, तो Nelang Uttarakhand, Markha Jammu Kashmir, Sangla Arunachal Pradesh, no it's wrong, and Yumthang Sikkim. HP में है ना, मतलब कि हिमाचल प्रदेश में सांगला। ओके, सांगला घाटी हिमाचल प्रदेश में है, न कि अरुणाचल प्रदेश में। नेलांग उत्तराखंड में है, कुल्लू हिमाचल प्रदेश में है, है कुल्लू के बारे में बात नहीं हुई है। मरखा जे एंड के में यानी जम्मू कश्मीर में है, जुकू नागालैंड, यूथांग व चुम्बी घाटी जो है वह सिक्किम में है। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी है, राजपीपला, महादेव और मैकाल पहाड़ी, तीन पहाड़ियों के नाम दिए गए हैं, इनको आपको सीक्वेंस में लगाना है और किस ऑर्डर में सीक्वेंस में लगाना, मीन्स टू से कि पूरब से पश्चिम की ओर लगाना है। ठीक है, तो ये आपको एक डायरेक्शन दिया गया है, अब आप सीक्वेंस में इनको लगाइए। पश्चिम से पूरब की ओर बात हो रही है। ठीक है, तो देखिए करेक्ट जो इसका सीक्वेंस होगा वो होगा पहले मैकाल पहाड़ी आएगी, उसके बाद महादेव पहाड़ी आएगी, फिर उसके बाद राजपीपला, बिकॉज पश्चिम से पूर्व की ओर बात हुई है। Am I right? Answer should be D, correct होना चाहिए। ओके, सतपुड़ा पर्वत पर स्थित चोटियों का पूर्व से पश्चिम में जो क्रम है, मैकाल पहाड़ी, महादेव पहाड़ी व राजपीपला। यस, मैं सही थी बिल्कुल, तो आंसर डी करेक्ट है। नेक्स्ट है, जब एक नदी बड़ी तेजी से बहती हुई समुद्र में मिलती है तो वह किस चीज़ का निर्माण करती है, ये बताना है। ज्वारनद मुख का, डेल्टा का, लेगून का या फिर गोखुर झील का। बताइए किस चीज़ का निर्माण करती है। सभी को पता होगा, ज्वारनद मुख का निर्माण करती है एक नदी। ठीक है, चलिए जान लेते हैं। जब एक नदी बड़ी तेजी से बहती हुई समुद्र में मिलती है तब ज्वारनद मुख का निर्माण करती है, और जब एक नदी अपनी धीमी गति से मुहाने के पास कई वितरिकाओं में बंट जाती है तो वह किसका निर्माण करती है, एक डेल्टा का निर्माण करती है। लाइक दैट, ये नदी आ रही है एक धीमी गति से और वो इस तरीके से ऐसे करके, ठीक है, वो ऐसे डिवाइड हो जाए कई सारी पार्ट्स में, देन ये एक डेल्टा का निर्माण करेगी। नाउ अब हम बात करते हैं कि लेगून झील की हम बात कर रहे थे ना, इनमें से लेगून झील की अगर हम बात करते हैं तो वो इस टाइप की होती है, लाइक दिस एंड दिस, ठीक है, इट्स कॉल्ड लेगून झील, जो कि समुद्र के पानी से थोड़ा सा उसका टच रहता है। ओके, यहाँ इस तरीके से जैसे ये पानी है ये, ओके, तो इसको हम लेगून झील बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदियों को उनके क्रम, उनके उद्गम स्थल के साथ सुमेलित किया गया है, इनमें से कौन सही सुमेलित नहीं है ये बताना है। सतलज, राकसताल झील, गोमती, फुलहर झील, टोंस, अमरकंटक चोटी, तीस्ता, चोमा युंगडुंग ग्लेशियर। इन चारों ही नदियों के बारे में नदियों की वीडियो में बहुत अच्छे से समझाया हुआ है, कौन सी नदी का उद्गम कहाँ से होता है, कहाँ कौन सी नदी मुहाना बनाती है, किस किस स्टेट में बहती है, ठीक है, ये सारी चीज़ें मैंने क्लियर की हैं। तो यहाँ आपको आंसर करना है। तो देखिए इनमें से हमें रॉन्ग का पता लगाना है, तो डी इज़ रॉन्ग। तीस्ता नदी जो है वो चेमा, चोमा युंगडुंग ग्लेशियर से नहीं निकलती है, वह जेमो ग्लेशियर से निकलती है जो कि सिक्किम में है। ऑप्शन नंबर और डी जो है इनकरेक्ट हो जाएगा। इनकरेक्ट क्या मतलब हमारे अकॉर्डिंग करेक्ट हुआ क्योंकि वो इनकरेक्ट है। ओके, ठीक है, ग्लेशियर से निकलती है, वह बांग्लादेश में जमुना से मिल जाती है। अन्य युग्म जो है वो सारे सही सुमेलित हैं। Question number thirty four, thirty three, sorry मैं भी क्या बोल रही हूँ। पोंगोक्शो सी मोरीरी झील किस राज्य में स्थित है? अब अजीब अजीब से नाम आते हैं तो मेरे वर्ड्स भी अजीब ही निकल जाते हैं, है ना। तो सी मोरीरी झील जो है किस राज्य में स्थित है ये पूछा गया है। हम्म, असम में, मणिपुर में, मेघालय में या फिर जम्मू कश्मीर में। वेरी इजी, जम्मू कश्मीर में है, सभी को पता होगा ये तो, ठीक है। तो पोंगोक्शो सी मोरीरी झील जम्मू कश्मीर में स्थित है। इसके अलावा आ, कुछ झीलों की बात करते हैं जम्मू कश्मीर की, तो वहाँ पर वुलर झील, डल झील, गाडसर झील, अनंतनाग झील, बेरीनाग झील, शेषनाग झील, है ना। बहुत सारे नागों की झील भी वहीं पर स्थित है। नागों मीन्स टू से कि काफ़ी सारे वर्ड्स के पीछे नाग आता है। ओके, इट डजेंट मीन कि वो नाग है वहाँ पे उस नदी में। ओके, ऐसा कुछ उल्टा पुल्टा मत ले लेना मेरी बातों को। नेक्स्ट है, फोर स्टेटमेंट दिए गए हैं, रानीगढ़, उकाई या एंड मैटूर। उपरोक्त बांध जो हैं परियो वो बांध परियोजनाओं को उत्तर से दक्षिण की ओर हमें क्रम में लगाना है, ठीक है। ध्यान रहे, सबसे पहले क्रम को बहुत ध्यान से पढ़ा करिए आप, उसके बाद, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम जब याद कर रहे होते हैं अपनी चीज़ों को तो हम अपना एक अलग ही माइंडसेट के साथ, अपने अलग ही ट्रिक के साथ याद करते हैं, है ना। हम हमेशा पूरब से पश्चिम या फिर पश्चिम से पूरब, जो हमें ईजी लगता है हम उसी को याद करते हैं। क्वेश्चन में वो अलग तरीके से पूछता है तो उसके अकॉर्डिंग अपनी चीज़ों को सेट करिए, देन आंसर करिए। ओके, सो आ जाते हैं वापस से क्वेश्चन पर। रानीगढ़ एंड उकाई एंड मैटूर, इनको हमें उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम में लगाने के लिए उसने बोला है। हम्म, तो देखिए first, second and third, I think it is correct. C answer जो है इसका होना चाहिए।
मन, प्रश्न में दिए गए बांधों का उत्तर से दक्षिण सही क्रम है, यानी कि रानीगढ़ जो कि सिक्किम में है, उकाई जो कि गुजरात में है, मैटूर जो कि तमिलनाडु में है, या C is correct. Question number thirty five, Bharat में मानसून का निवर्तन प्रारंभ होता है, कब प्रारंभ होता है भाई? तो एक सितंबर से, एक अगस्त से, एक जुलाई से या फिर एक अक्टूबर से? पहले जो बोला है ना वही करेक्ट है, आप चिंता मत कीजिए, एक सितंबर से। भारत में मानसून का निवर्तन यानी कि वापसी की बात हो रही है। वापसी एक सितंबर से राजस्थान से प्रारंभ होता है। पंद्रह अक्टूबर से समस्त भारतीय उपमहाद्वीप से मानसून लौट चुका होता है। मानसून के निवर्तन काल में सर्वाधिक वर्षा पूर्वी घाट के तटीय मैदानों में होती है। ठीक है, करेक्ट हो गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन राज्यों में उर्वरक उद्योग का संकेंद्रण पाया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश में, बिहार व झारखंड में, गुजरात व तमिलनाडु में या फिर गोवा व महाराष्ट्र में। ठीक है, तो देखिए ये संकेंद्रण जो है वो पाया जाता है गुजरात और तमिलनाडु में। Option number C is correct. Bharat में सर्वाधिक उर्वरक उद्योग का संकेंद्रण गुजरात व तमिलनाडु में पाया जाता है क्योंकि यहाँ सर्वाधिक उर्वरक निर्माण संयंत्र स्थापित हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, सर्वाधिक ऊंचे ज्वारों के लिए प्रसिद्ध फंडी की खाड़ी कहाँ पर स्थित है? Your options are Asia, Africa, उत्तरी अमेरिका या फिर दक्षिणी अमेरिका। बताइए जल्दी से कहाँ पर अवस्थित है। हम्म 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 आंसर इज करेक्ट, उत्तरी अमेरिका, ऑप्शन नंबर सी। दुनिया में सबसे ऊंचा ज्वार उत्तरी अमेरिका की फंडी की खाड़ी में आता है। Okay, so next, Cambodia, Laos, Brunei, Thailand. Question ये पूछा गया है कि उपरोक्त दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों में से कौन सा या फिर से स्थल अवरुद्ध है या है। ऑप्शंस हैं एक व दो, केवल दो, एक, दो व चार या फिर चारों ही इसमें से स्थल अवरुद्ध है देश हैं। बताइए इनमें से कौन सा करेक्ट है आपके अकॉर्डिंग। तो देखिए केवल एक ही है इनमें से जो कि लाओस है। Option number B is correct. Laos दक्षिण पूर्व एशिया का एकमात्र स्थल अवरुद्ध देश है। स्थल अवरुद्ध देश का मीनिंग क्या होता है वो जान लेते हैं। देखिए ये ऐसे देश होते हैं जो कि चारों तरफ से स्थल से स्थल ही होता है, कोई भी तटरेखा नहीं होती है। आई होप आप समझ गए होंगे, कोई भी इसमें बहुत ज़्यादा ट्रिकी चीज़ नहीं है। ठीक है, सो नेक्स्ट है, बांधों की अवस्थिति के संदर्भ में कौन सा गलत सुमेलित है? कुछ बाँध दिए गए हैं, कुछ नदियों के नाम दिए गए हैं। आसवान बाँध नील नदी, सेन्नार बाँध कांगो नदी, कैंजी बाँध नाइजर नदी, करीबा बाँध जाम्बेजी नदी। Okay, so you should tell me which is incorrect. Okay, तो देखिए इसमें से जो इनकरेक्ट है ना वो है आपका सेन्नार बाँध। सेन्नार बाँध कांगो नदी पर नहीं है, वह किस पर, किस नदी पर है? मिस्र में नील नदी पर आसवान बाँध। एक सेकेंड, कुछ गलत बोला है मैंने, गड़बड़ हुई है कुछ ऑप्शंस में, कुछ तो गलत हुआ है यहाँ पर, मुझे कंफ्यूजन है, लेकिन मैं फिर भी इसके अकॉर्डिंग बता दे रही हूँ। आसवान बाँध के बारे में रॉन्ग दे रखा है, मीन्स टू से आसवान बाँध जो है वो नील नदी पर, <clears throat> मिस्र में नील नदी पर आसवान बाँध है जो कि विद्युत उत्पादन का प्रमुख केंद्र है। सेन्नार बाँध सूडान में नीली नदी पर स्थित है, ना कि कांगो नदी पर। सही है, कुछ गड़बड़ नहीं है, चिंता मत कीजिए। वो एक्सप्लेनेशन में थोड़ी सी आ, क्या हुआ कि पहले कुछ दे दिया था, करेक्ट आंसर वाला नहीं दिया था। कैंजी बाँध नाइजर नदी पर है, जबकि करीबा बाँध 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 जो है वो जाम्बेजी नदी पर है। So don't be confuse, everything is correct. D जो है, सॉरी बी जो है वो इनकरेक्ट था यहाँ पर। ओके, तो नीली नदी, नीली नदी पर है, ठीक है। So it's okay. Forty questions complete हो चुके हैं आपके, मीन्स टू से सेवन टेस्ट कंप्लीट हो चुके हैं। देखिए एक बात अब मुझे बोलनी है आपसे कि कुछ लोग इन टेस्ट को बहुत ज़्यादा हल्के में ले रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि ये इम्पोर्टेंट नहीं है। कोई बात नहीं है, अगर आपको इससे अच्छे क्वेश्चंस मिल रहे हैं या फिर बहुत अच्छे टेस्ट मिल रहे हैं तो आप वहाँ जाके उनको लीजिए, यूज़ करिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं सिर्फ इतना बोल रही हूँ, यहाँ से क्वेश्चन फंसे हैं, हमारे पास प्रूफ है, और बाकी आपकी मर्ज़ी है, तो आपको इग्नोर मत कीजिए। मैं बोल रही हूँ आपको हेल्प होगी इन टेस्ट से, ठीक है। और ये बीस मिनट की वीडियो होती है, दस बीस मिनट की, उसमें कोई ज़्यादा बहुत टाइम नहीं लगता है, ठीक है। जिनको लगता है मैं स्लो बोलती हूँ वो स्पीड बढ़ा लिया करें, जिनको लगता है मैं जल्दी बोलती हूँ स्पीड कम कर लिया करें। टेक्निकल आजकल इतनी बढ़िया चीज़ें चल रही हैं भाई, आप कम कीजिए स्पीड को, तेज़ कर सकते हो, जैसे आप देखना चाहें वीडियो को वैसे देख सकते हो, whatever. So thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।